नमस्कार, मैं हूं राहुल शर्मा, आप देख रहे हैं SPN9news। स्वागत है आप सभी का आज की बड़ी खबर में। बड़ी खबर की शुरुआत देखिए आज हम कर रहे हैं एक बहुत बड़ी खबर से। भगवंत मान को लेकर खबर सामने है। भगवंत मान जिनके पास फॉर्च्यूनर गाड़ी है, जो फॉर्च्यूनर गाड़ी 50 लाख की है, और वो भगवंत मान इतनी करोड़ों की संपत्ति के मालिक है, फिर भी वो किराए के घर में रहते हैं। आखिरकार ऐसा कैसे है और क्या कुछ भगवंत मान को लेकर बड़ी खबर सामने आई, इस रिपोर्ट में हम आपको बताने वाले हैं। दरअसल देखा जा रहा है कि भगवंत मान पंजाब में जनता के बीच खुद को घोल घोलने की कोशिश कर रहे हैं, जनता को अपने साथ मिलाने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन कितने बड़े हद तक इस पर कामयाब हो पाएंगे भगवंत मान, ये तो वक्त तय करेगा। लेकिन उनसे जुड़ी एक रिपोर्ट है जो हम आपको यहाँ दिखाते हैं। देखिए एक खास रिपोर्ट। आम आदमी पार्टी के सीएम फेस भगवंत मान ने हाल ही में धूरी विधानसभा हलके से नामांकन दाखिल किया। भगवंत मान संगरूर में किराए के घर में रहते हैं, लेकिन इसका यह मतलब नहीं कि वह घर खरीद नहीं सकते। नामांकन के साथ दिए शपथ पत्र के अनुसार भगवंत मान करीब दो करोड़ की चल अचल संपत्ति के मालिक हैं। शपथ पत्र के अनुसार भगवंत मान के पास अड़तालीस लाख दस हजार एक सौ चौहत्तर की चल जायदाद है, एक लाख दस हजार कैश और छः लाख से ज़्यादा राशि बैंक में है। मान के पास दो फॉर्चूनर और एक शर्वेल क्रूज कार और पाँच लाख का पंचानवे ग्राम सोना है। मान के पास एक करोड़ उनचास लाख की अचल जायदाद है। सुनाम और पैतृक गांव सतौज में सोलह दशमलव पचास मरले कृषि भूमि है। अर्बन एस्टेट फेस एक में एससीओ ओम्पेक्स मॉल पटियाला में और गांव कारहेरी गांव में दुकानें हैं। दस साल पहले 2012 में वह लहरा से चुनाव लड़े थे तो उस समय के मुकाबले बहुत ज़्यादा अमीर नहीं हुए। 2012 में भगवंत मान की जायदाद की अगर बात करें तो चल जायदाद बीस लाख बासठ हज़ार एक सौ अड़सठ, इनोवा गाड़ी दस लाख अड़तीस हज़ार की कीमत। उसके अलावा अगर बात करें तो धीरे धीरे भगवंत मान की संपत्ति में इजाफा होता चला गया और अब उनके पास फॉर्चूनर गाड़ी है, क्रूज कार है, चल जायदाद है एक करोड़ छब्बीस लाख की और इसके साथ ही साथ कई दुकानें और बड़ी मात्रा में सोना भी है। देखा आपने कि भगवंत मान जिनके पास इतनी करोड़ों की संपत्ति, इतनी महंगी गाड़ियां हैं, लेकिन फिर भी वो किराए के घर में रहते हैं। दरअसल देखा क्या जा रहा है, पंजाब विधानसभा चुनाव से पहले दो राजनीतिक पार्टियों के बीच टक्कर देखने को मिल रही है। जी हाँ, वो दो राजनीतिक पार्टियां कोई और नहीं है बल्कि एक पार्टी है कांग्रेस और दूसरी है आम आदमी पार्टी। और आम आदमी पार्टी पूरी तरह से कांग्रेस को धूल चटाने की कोशिश कर रही है। दरअसल ये देखा जा रहा है कि आम आदमी पार्टी जो है वो किसी भी तरह से पीछे हटने के लिए तैयार नहीं है और पंजाब में जो बड़े बड़े ऐलान आम आदमी पार्टी की तरफ से किए गए, इसका बड़ा फर्क देखने को मिल सकता है। दरअसल देखिए, चंडीगढ़ नगर निगम चुनाव में आम आदमी पार्टी ने जो पहला स्थान हासिल किया था, उसके बाद से कांग्रेस की मुश्किलें बढ़नी शुरू हो गई हैं। हालांकि ये देखा जा रहा है कि कांग्रेस की मुश्किलें जिस तरह से बढ़ रही हैं, कहीं ऐसा ना हो कि पंजाब में भी आम आदमी पार्टी बड़े स्तर पर कुछ कमाल कर ले जाए। लेकिन ऐसे में कांग्रेस को बहुत सोच विचार कर काम करना होगा और कांग्रेस अगर सोच विचार कर काम करती है तो जाहिर सी बात है पार्टी को उसका फायदा मिलता जरूर नजर आएगा। आज के लिए इतना ही, आपसे फिर दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए इजाजत दीजिए, नमस्कार।